हलो तो दोस्तों मदवानिय स्टडी सेंटर में आप फिर से स्वागत है तो दोस्तों आज हम फिर से एक नया अपडेट के साथ आप लोग के बीच आ चुके हैं जो कि अभी डिस्प्ले पे सो हो रहा है बिहार के जितने भी मद विद्याले है वहाँ पे कम्प्यूटर सब्सक्राइब करें दोस्तों के साथ वीडियो को सेर करना ना भूलें तो दोस्तों में इसी परकार का निया अपडेट आप लोग के बीच लेकर के आते रहेंगे उससे पहले आप हमारी टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन होकर के रहें जो की आपको मदवानी स्टडी सेंट होगा मदवानी स्टडी सेंटर कि हार एक अपडेट फाइल नोटिफिकेशन पेपर कटिंग जो भी आता है यहां पर अपलोड किया जाता है वहां से आप लोग पाड की अधिक अधिक अप्डेट पासकते अधिक अधिक जानकारी ले सकते हैं तो इस टेली ग्राम से प्राइवेट से हो जो भी अपडेट आता है इस चैनल के माध्यम से आपको बहुत ही जल्द देखने को मिलेगा तो दोस्तों बढ़ेंगे आज की अपडेट की ओर और देखेंगे आज का क्या अपडेट है इस बैकेंसी को कैसे किलियर होगा कब तक यह बैकेंसी आपको उचार है तो देखिये आगे बढ़ते एक पेपर कटिंग के माध्यम से आप लोग को बताने का कोशिश करेंगे कि क् effort केंसी में क्या इसमें कंडिशन है और जब मद विद्याले में केंप्यूटर सिचक आएंगे तो फिर ICT, ICT इंस्टेक्टर कहां जाएंगे, यहां से भी इनको भगाया जाएगा क्या, देखते हैं आगे इसमें क्या क्या दिया हुआ, हिंदुस्तान बियोरो, राजी के मद विद्याले में भी अस्थाई रूप से जो है, वहां पर लाया गया है, जो कि मद भी द्याले में अभी केंप्यूटर से रिलेटेट सारा काम, वो सारा चीज़ देखते हैं, करते हैं, तो देखते आगे, सिच्छा विभाग ने इसकी तयारी भी शुरू कर दिया, अब देखिए, इनका तयारी कितना जोड़ सोर म लीन है, विभाग ये पताधिकारी बताते हैं कि प्रारंब से ही सरकारी स्कुलों के बच्चे को भी केंप्यूटर का ग्यान देने के लिए विभाग की ओर से या पहल की गई है, और इतना दीन से मतलब जो है, इतना साल से जो मद भी द्याले में स्टुडेंट पढ़ते थ तब उनको केंप्यूटर का जरूरत नहीं था, मगर अभी देखिये, इलक्षन का टाइम है, तो अब उस बच्चे को केंप्यूटर सीखना इंप्रोटेंट हो गिया है, बाली आना जो है इंप्रोटेंट है, क्योंकि वहाँ पर उनका बोट बैंक है, तो देखते रहिए, वर्तमान में राजी के माध्विक उच माध्विक विद्यालों में कक्षा 9 से बार्मी केंप्यूटर सीखक कारियरत है, इसी तरजी पर मध्विद्याले में भी केंप्यूटर सीखकों का पदास्त आपना किया जाएगा, मध्विद्याले में कक्षा 6 से 8 तक की पड़ाई ह इनकी नियुक्ति नियामवली पूरी होने के बाद इनके पदों के सुर्जन पर विभाग प्रस्ताउत तायार करेगा इसके बाद पद सिर्जन पर क्याविनेट की सुविकृति ली जाएगी सुविकृति अभी नहीं मिला है बहुत जल्द देखने को मिलेगा राज में 28,000 मद भी द्याले 28,000 मद भी द्याले है तो सम्ठिंग इसमें 28,000 बेकेंशी आपको देखने को मिल सकता है 28,000 केंप्यूटर सिच्छक का बहाली बहुत ही जल्द आपको देखने को मिल सकता है हलां कि मद भी द्याले के लिए कंप्यूटर सीचको के कितने पद सुरीट किये जाएंगे इस पर अभी कोई सहमती नहीं बनी है, अरे 18000 मद भी द्याले और पर मद भी द्याले में एक टीचर जाएगा तो अभी अठाएशने आइसे हो जाता है, अभी मतलब कंफर्म नहीं कि गया कितना पर vacancy आना है बाकी आना है vacancy इन computer शिचकों की निउक्ति भी अस्थाई पदपर करेगी सदांतिक सहमती विभाग में बनी है इनकी निउक्ति भी बिहार लोक सेवा आयोक के माध्यम से कराई जाएगी मतलब बिहार लोक सेवा आयोक के द्वारा इनका भी जो है बह उन पर भी जो है गाज गिरने वाला है तो अभी कुजीन पहले कोट से जो इनको रिलीफ मिला था ICT इंस्टक्टर को अब पताने इनका बैकेंसी आने के बाद उन लोगों के साथ क्या होगा तो देखते हैं जब तक कुछ अपडेट ना आ जाए तब तक तो बस पेपर में ही जानकारी दे सकते हैं तो ये बैकेंसी आपको बहुत ही जल्द देखने को मिलने वाला है इसी परकार का अपडेट पाने के लिए आप हमारे चैनल से जुरे रहें चैनल को लाइक करें सस्क्राइब करें दोस्तों के साथ वीडियो को सेर करना ना भूले तो ये ता आज का अपडेट इसी परकार का जो हम अपडेट देते रहेंगे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद